प्रिदर्शकों नमस्कार चल रहे हैं कोवीड महामारी के मधिन अजर आपसे अनुरोद किया जाता है कि कोवीड उप्युक्त वैभार का पालन अवश्य करें जैसे कि मास्क पहनना, नेमित रूप से हाथ धोना उचित शारिरिक समाजिक दूरी बनाए रखना और भीड भाड़ वाली जगों से बचना आए सुनते हैं आज के मुखे समाचार सेल राउर केला इसपास सेंद्र के मेकेनिकल शॉप के उद्यम शील प्रयासों से कंपनी को परियाप बचत थासे सेल आरेसपी के सिलिकॉन स्टील मिल के करमचारियों के लिए बीबी एस पर सत्र आयो जीत और सेल राउर के लाइस्पास सैंद्र पार्शवान्चल गाउं के 2000 से अधिक वेक्तियों को मश्रूम खेती प्रशिक्छन प्रदान की बिसरा हाइस्कूल के छात्र विद्या कान्थ का कहना है मश्रूम की खेती दिलचस्प है और इससे मेरे पॉकेट मनी कमाने में मदद मिलेगी अब समचार विस्तार से सेल राउड के लाइस पास सायंत्र RSP के मेकेनिकल शॉप करमे समूंके उद्यमशील प्रयासुने सिंटर प्लांट 2 के डिस्चार्ज प्रोकेट असेमली के मशिनिंग के महत्वपूर्ण कारे को सफलता पूर्वक पूरा करने में मदद की है इसके परिणाम स्वरूप पादन नुकसान में कमी आई है और सयंत्र के लिए परियाप्त वित्य बचत प्राप्त हुई है विशेस्तार रूप से सिंटर प्लांट 2 की व्रिहत मरम्मत के दौरान यह पता चला कि शॉप्ट के साथ-साथ स्प्रोकेट फ्री एंड बेरिंग चतिग्रस्त हो गई है उपकरण की लंबाई 4.8 मीटर और व्यास 4 मीटर था इन सीटू मशीनिंग तकनिकी रेंज से मेल नहीं खा रहा था सटिक मशीनिंग के अनुपलब्दता भी शॉप्स के लिए एक बाधा बन गई थी मेकेनिकल शॉप करमिसमू ने उपलब्द संसादनों के साथ आंतरिक तोर पर इस प्रोकेट असेमली की मरमबत की चुनोती अपने हाथ हो ली डिजाइन विभाग को मरमबत योजना तयार करने का दाइत पसोंपा गया तदानुसार कारे का गहन रूप से विशलेशन किया गया और एक रोड मैप तयार किया गया इस कोटा मशीन में अपरमपरा गद तरीके से क्रियानवित करने के लिए डिजाइन विभाग के साथ मिलकर पूरी शॉप करमिसमू ने माइक्रो प्लानिंग की शाफ्ट के डाया टर्निंग के लिए एक अटेच्मेंट को मेकेनिकल शॉप में घरेलू तोर से संशोजन के साथ अनुकूलित किया गया इस प्रोकेट शॉफ्ट की अंडर कट स्लीव और आखिरी मशीनिंग कोटा मशीन में की गई थी मशीनिंग के दौरान ड्राइंग के अनुसार आयाम सटिकता प्राप्त करने के लिए सभी एतिहातिक उपाय बरते गए गौर तलब है चुनोतियां ततकाल मरंबत की थी वरना उत्पादन में बड़ा नुकसान हो सकता था अगर पूरी मरंबत आउट सोर्स की गई होती तो कंपनी को लगभग 25 लाग रुपए और कम से कम एक महीने का समय लगता जबकि मैकनिकल शॉप करमे समूद्वारा घरेलो संसादनों के साथ दो दिन के भीतर काम पूरा कर लिया गया सेल्र और कलेसपाय संयंत्र अपने करमचारियों की सुरक्षा और भलाई के लिए प्रतिबद्ध है संयंत्र के भीतर और बाहर भी दुरगटनाओं को रोकने के लिए कई उपाय किये गए हैं सुरक्षा पहल को मजबूत करने के लिए संकल्प नामक एक वेभार आधारिच सुरक्षा BBS हस्तसेप संगठन के भीतर जागरूकता पैदा करने और स्वास्त सुरक्षा संस्कृति लाने के लिए जारी है RDCIS के सम्मेलन कक्ष में 8 सितंबर को सिलिकॉन स्टिल मिल के कर्मचारियों के लिए BBS पर एक सत्र आयोजित किया गया महाप्रबंधक एवं विभाग अध्यक्ष SSM श्री C.R.M. श्री ने समारों की अध्यक्षता की और BBS के महत्व पर प्रकाश डाला इस हवसर पर अनुभागी प्रमुख महाप्रबंधक श्री D.B.N. जी महाप्रबंधक श्री B.D. भी उपस्तित थे कारिक्रम में लगभग 20 कर्मचारियों ने भाग लिया छेत्र सुरक्षा अधिकारी श्री चौरस्या और श्री C. बहराद्वारा BBS पर एक प्रस्तूति करण की गई विश्यों में उद्योग के मान दंडो थे जैसे की राज्य और केन सरकार के निर्देशों का पालन विद्यू सुरक्षा रशनात्मक ड्राइविंग और द्योगीक परिसर के भीतर गती सीमा बनाए रखना शामिल किया गया वेक्तिगा सुरक्षा उपकर्णों के उप्योग और मोबाइल अनुशासन पर भी जोड़ दिया गया कर्मेचारियों को अपने सहयोग्यों को असुरक्षित प्रक्रियाओं का सहारा लेने से सावधान करने के लिए प्रुसाहित किया गया इसके बाद वरिष्ट अधिकारियों द्वारा विचार विमर्शत्र का आयोजन किया गया इस हवसर पर प्रतिभागियों को सुरक्षा शपत भी दिलाई गई कारक्रम का संचालन महाप्रवंधक श्री पीकेच और रस्याद्वारा किया गया बिसरा हाइ स्कूल के छात्र विद्या कांथ ने कहा मश्रूम की खेती दिल्चस्प है और इससे मुझे अपनी पॉकेट मनी कमाने में मदद मिलेगी विद्या कांथ ने स्कूल के अन्य छात्रों के साथ मश्रूम की खेती के लाबों के बारे में सुना था और इसलिए मश्रूम की खेती के कोशल और प्रक्रिया को सीखने के लिए वर्ष 2020 में सेल राउरकेला इसपास सेंत्र के पार्शवानचल विकास संस्थान में आए उन लेखनी है कि RSP के CSR विभाग द्वारा विद्यकान सहित आसपास के गाउं के पुर्षों महिलाओं और छातरों सहित 2000 से अधिक व्यक्तियों को मश्रूम की खेती की कला और विज्ञान में प्रशिक्षित किया गया है उन में से कई ने अपना खुद का व्यवसाय शुरू कर दिया है और सफलता पुर्वक उसे चला रहे हैं सेल के रावरकेला इसपास सेंत्र के दलपोष मौडल इसपाद ग्राम की सुश्री कमला टोपो कहती है मुझे अपने ही गौव में ही नहीं बलकि पंचायत और ब्लॉक स्तर पर भी मश्रूम उगाने वाले ट्रेनर और मश्रूम बीज उत्पादक के रूप में पहचान मिली है सुश्री कमला टोपो एक ग्रिहनी और आरेस्पी के दलपोष मौडल इसपाद ग्राम की निवासी ने पहले आरेस्पी के पार्शवांचल विकास संस्थान में मश्रूम खेती का प्रशिक्छन लिया था और अब वो दूसरों को प्रशिक्छित कर रही है एक सर्वे के मुताबिक रावर्केला में योजना करीब एक क्विंटल मश्रूम का बाजार है इस व्यवसाय में लगभग मार्जिन भी काफी अच्छा है इसलिए रावर्केला और परिधी छेतरों में मश्रूम की खपत और बाजार की छमता को ध्यान में रखते हुए आरेस्पी द्वारा मश्रूम की खेती को एक महत्वपून कौशल विकास कार्टम के रूप में चुना गया था विशेश रूप से प्रशिक्षित व्यक्तियों ने लगभग 3000 किलो मश्रूम का उत्पादन किया है जिसके कीमत लगभग 2 लाक रुपए एक वर्ष में है वर्थमान में उन में से कुछने मश्रूम की खेती को नीमित वेवसाय के रूप में अपनाया है जबकि अन्य अन्शकालिक अधार पर मश्रूम की खेती कर रहे हैं मश्रूम ने गाओं के क्रिशक समुदाय की परिवारिक आय और मलीन बस्तियों की BPL आबादी को पूरा करने में भी मदद की है अंत में हम दर्शकों के लिए मलेरिया डेंगू और चिकन गुनिया से बचाओ संबंधी कुछ महत्वपून टिप्स देना चाहेंगे आसपास के छेत्रों में जल संचय और जल जमाओ को रोकें पानी की टंकियां, कूलर, रेफ्रिजडेटर, डिप, ड्रे की सबताहिक सफाय सुनिश्चित करें पानी के कंटेनरों और गली ट्रैप को अच्छी तरह से ढख कर रखें मच्छों के प्रजनन छेत्रों को किटाणू रहित करें और मच्छरदानी का उप्योग करें सुरक्षित और स्वस्थ रहें और रावर केला को एक बहतर सुरक्षित स्थान बनाएं इसी के साथ ही आज के हिंदी समाचार यहीं समापत होते हैं नमस्कार झाल झाल